हेलो फ्रेंड्स आज हम इस एपिसोड में इलेमेंटरी ड्राइंग एक्जाम का प्लेंड जोमेट्री का क्वेश्चन नमबर 12 स्वाल करने वाले हैं आज का यह क्वेशन इंग्लीश और हिंदी लैंग्विज में एक्स्प्लेंड होगा आपको ड्राइंग एक्जाम गाइड़ी चैनल को सब्सक्राइब करना है पास वाले बेल आइकॉन को अल क्लिक करना है वीडियो समझ में आया और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी क करना है प्लेन जोमेटर का क्वेशन सौल करने के लिए अपके बास राउंडर इसे कंपास भी बोलते हैं स्केल और पेंसिल इन जोमेटरिकल इंस्टुमेंट क्या हो शकता है आज हम इंग्लीश हिंदी और महाराटी लैंगेज में क्वेशन पढ़ेंगे आपको स्क्रीन प स्क्वेशन इंग्लीश हिंदी और मराठी लैंग्विज में दिका है अब इसे हम स्वाल करेंगे चलो स्टार्ट करते हैं क्वेशन में दे गए अनुसार हमें यहां चार सेंटीमेटर वाला एक लाइन लेना है जो क्वेशन में हमें चोत्रभूज स्क्वेश का बेस लाइन अधार दिया है इस प्रकरसे एक फोर सेंटीमेटर वाला लाइन लेना है उसे नाम देना है A, B, 4 cm long और उसके बाद इस लाइन को हमें लेप साइट को थोड़ा लंबा बनाना है थोड़ा ज़्यादा बार की चुना है इस प्रकार से Elementary Drawing Exam का जो Geometry का Question है Question No.4 वहाँ पर मैंने Perpendicular कैसे निकालना है वह सिखाया है यहाँ पर भी हमें यह Point पर Perpendicular निकालना है उस Question को समझ कर आपको यहाँ जो Perpendicular निकालना है उसमें आसानी होगी तो यहाँ पर जो Perpendicular हम निकाल रहे है वह हम Compass Rounder की मदद से निकालेंगे यह Point पर हमें जो 90 डिगरी का एंगल बनाना है वह हमें Compass Rounder की मदद से बनाना है Compass का स्टील वाला Point हमने यह Point पर रखा है और यह Point के Left Side को एक हमने आर्ग बनाया है इस प्रकार से और Right Side को दूसरा आर्ग बनाया है इस प्रकार से दोनों आर्ग AB Line को यहाँ पर Cross गया है वहाँ पर हमें Point लेना है पहले Point पर हमें Compass का Rounder का स्टील वाला Point रखकर यह से थोड़ा ज्यादा Distance Compass में लेना है यह Distance हमें Approximately लेना है और AB Line के उपर वाले हिस्से पर हमें आर्ग बनाना है उसी Distance से दूसरे वाले Point पर Compass का स्टील वाला Point रखकर हमें आर्ग बनाना है Distance वह ही रखना है इस परकार से दोनों आर्ग एक दूसरे को Cross कर गए है वहाँ पर Point मिला है उस Point को Dark करना है और मिले हुए Point को और यह Point को Line से जोड़ना है इस परकार से इस Line को यहाँ पर हमने नाम दिया है यम यम ए यह हमारा AB Line पर Perpendicular हो गया यहाँ पर 90 डिगरी का एंगल हमें मिल गया अब हमें ये पर कमपास का स्टील वाला Point रखकर कमपास में राउंडर में ये भी इतना Distance लेना है और AB Line के उपर इस परकार से हमें आर्क बनाना है इस आर्क ने AM Line को यहाँ पर क्रॉस किया है यहाँ Point मिला है इस Point को नाम देना है D अब हमें D पॉइंट से एक आर्क बनाना है कमपास में Distance कितना है हमारे कमपास में Distance है ये भी इतना यानि 4 सेंटिमेटर अब कमपास का स्टील वाला Point राउंडर का स्टील वाला Point D पॉइंट पर रखकर हमें Right साइड को एक Vertical आर्क बनाना है इस प्रकार से और उसी distance से B point से उस arc पर एक horizontal arc बनाना है इस प्रकार से दोना arc एक दूसरे को cross कर गए है वहाँ पर point मिला है उसे नाम देना है C अब हमें CD point को line से जोड़ना है इस प्रकार से अब CB line को भी line से हम जोड़ेंगे इस प्रकार से हमने ABCD इस चतुरभूच को बनाया है यहां question में हमें आधार दिया था baseline का दिश्टन दिया था उसकी मदद से हमने चतुरभूच चोवकोन और square को बनाया है बच्चो आज का यह question आपको समझ में आया हो आपका कोई question हो आपको कोई problem हो तो comment box पर मुझे आप comment कर सकते हो वीडियो अच्छा लगा तो like कर सकते हो अपने दोस्तों को इस वीडियो को share कर सकते हो और इस चैनल को आपको subscribe भी करना है मिलेंगे एक नए episode के साथ Thank you Thank you